आपका बैंक अकाउंट sbi bank में है और अगर अब तक आपको एसबीआई में kyc करना होता था तो उसके लिए आपको बैंक पर जाना पड़ता था क्योंकि एसबीआई पे online kyc नहीं हो रहा था। लेकिन दोस्तों अभी एक नया अपडेट आ गया है। अभी आप sbi bank में अपना kyc जो है वो अपने घर बैठे ही कंप्लीट कर सकते हैं। आप अपना आधार कार्ड और pan कार्ड अपने घर बैठे ही एसबीआई के बैंक अकाउंट के साथ लिंक करके अपना kyc online complete कर सकते हैं। तो हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर कुछ कन्फ्यूजन है तो आप मुझे नीचे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। जैसे कि मैंने क्रोम को ओपन किया है, आप कोई सा भी ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप पीसी पर ये प्रोसेस करें या फिर मोबाइल पर करें, दोनों में सेम ही प्रोसेस रहेगी। तो अगर आपके पास पीसी है फिर भी आप इसी प्रोसेस की मदद से ही kyc कंप्लीट कर सकते हैं। इस वीडियो को तो आप लास्ट तक ज़रूर से देखेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ब्राउज़र पे टाइप करना है sbi online. आपको sbi online ये सर्च कर लेना है। हमें online kyc complete करना है एसबीआई का, तो वो हम करने वाले हैं इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से। ना ही हम योनो की मदद से कर सकते हैं और ना ही हम योनो लाइट की मदद से ये कर सकते हैं। हम सिर्फ sbi online की साइट की मदद से ही ये कर सकेंगे इंटरनेट बैंकिंग आईडी के ज़रिए। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। यहाँ कंटिन्यू टू लॉगिन कर देंगे। अपने इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। यहाँ पर आप पासवर्ड को टाइप कर देंगे और ये वाला जो कैप्चा है वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। अगर इस अल्फ़ाबेट वाले कैप्चा को यहाँ पर आप प्रॉपरली नहीं एंटर कर पाते हैं तो आपको यहाँ पर ऑडियो कैप्चा के ज़रिए ऑडियो कैप्चा यहाँ पर एंटर कर देना है और नीचे आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक वन टाइम पासवर्ड आया होगा, वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और नीचे यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपका इंटरनेट बैंकिंग का लॉगिन जो है वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आपको थ्री लाइंस दिख रही होगी, यहाँ पर आपको थ्री लाइंस पर क्लिक कर देना है। kyc कंप्लीट करने के लिए आपको सबसे पहला ही जो ऑप्शन है माई अकाउंट एंड प्रोफाइल, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपके पास काफ़ी सारे जो ऑप्शंस है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर से आपको नीचे स्लाइड कर देना है। तो सबसे लास्ट में आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा अपडेट kyc। दोस्तों अभी तक इंटरनेट बैंकिंग में ये अपडेट kyc का ऑप्शन नहीं आ रहा था, लेकिन अपडेट के बाद आपको ये अपडेट kyc का जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाएगा। इसी के ज़रिए आप अपना kyc जो है वो कंप्लीट कर सकेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर update kyc इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर से आपको बैंक का जो अकाउंट है वो सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। आपके जितने भी बैंक अकाउंट होंगे वो आपको यहाँ पर शो कर दिए जाएंगे, जिसमें से आपको जिसका भी kyc कंप्लीट करना है उसको सिलेक्ट कर लेना है। मेरा यहाँ पर सिर्फ एक ही अकाउंट है जिसको मैं यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आता है, your KYC updation is not due as of now, for further inquiry please visit the nearest branch. तो अगर आपके पास भी कुछ इस तरह लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो KYC है यानी कि आपका आधार कार्ड और आपका pan कार्ड आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होकर अपना KYC जो है वो कंप्लीट हो चुका है, आपको KYC करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस नहीं आता है तो आपको उसके बाद आपका आधार कार्ड का नंबर एंटर करना है और आपका pan कार्ड का नंबर एंटर करना है। वो दोनों जिस मोबाइल नंबर पर लिंक है उसके ऊपर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, वो OTP आपको वहाँ पर एंटर करके आपका जो KYC है वो कंप्लीट करना है। इस तरह आपका जो KYC है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लीजिएगा। और अगर कुछ कन्फ्यूजन है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं।